हेलो वेलकम यू ऑल आज है 30 जुलाई और आप सभी के लाया हूँ फिर से एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस के बारे में। तो इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में आज छः परसेंट की से भी ज़्यादा की हमारे को गिरावट देखने को मिली, जहां अगर हम पूरी मार्केट की बात करें तो सब सोच रहे थे कि मार्केट बुलिश है, पर अपर लेवल्स पे कोई भी खरीदारी नहीं करना चाहता था। That resulted market into profit booking और अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग आज हमारे को देखने को मिली। और इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस पहले से ही कमज़ोर था अपने चार्ट्स में, और आज इस प्रॉफिट बुकिंग की वजह से इसमें लगभग छः परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट हमारे को देखने को मिली। तो फर्दर इसमें क्या राय अब बनेगी कि इन लेवल्स पे दोबारा से खरीदारी की जाए या फिर होल्ड किया जाए या फिर इसको अब छोड़ दिया जाए। तो दो इसके लेवल्स है जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा कि दो इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं जहां से इसमें मैक्स पॉसिबिलिटीज़ है कि इसमें हमारे को फर्दर बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। तो आपके साथ यही बातचीत मैं आगे कंटिन्यू करना चाहूँगा। उससे पहले चाहूँगा आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक करना ना भूलें एंड कमेंट सेक्शंस में अपनी क्वेरीज भी रखें। तो सबसे पहले तो मैं आज इसमें आपको डिलीवरीज दिखाना चाहूँगा कि भैया इसमें जो डिलीवरीज है लगभग अबव द एवरेज हमारे को देखने को मिल रही है। 25.72% की डिलीवरीज हमारे को देखने को मिल रही है और शेयर आज लगभग 14 पॉइंट से ज़्यादा का करेक्ट हुआ है और 6.73 की परसेंट की इसमें करेक्शन हुई। ह्यूज करेक्शन हमारे को शेयर में हमारे को देखने को मिल रही है। अगर आप हाई बात करो तो दो सौ सतारह के पास हाई था और लो लगभग 197 के आसपास। वहीं अगर पिछले कुछ दिन की डिलीवरीज देखोगे तो लास्ट तीन दिन से ही इसमें अबव द एवरेज की डिलीवरीज हमारे को देखने को मिल रही थी। उससे पहले लगातार इसमें डिलीवरीज बिलो द एवरेज थी और लगातार शेयर भी करेक्ट होता हुआ हमारे को नज़र आ रहा था। वहीं हमने शेयर होल्डिंग में भी देखा था कि इसमें भैया प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज कर रहा है, F I's in holding increase कर रहे हैं, डी आईज होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, हम जैसे इन्वेस्टर जो आते हैं रिटेल निवेशक नॉन इंस्टीट्यूशनल में आते हैं, तो इसमें थोड़ा बहुत ही माल बेचा गया था और माल खरीदा किसके द्वारा गया, promoter F Is and D Is द्वारा। अगर आप देखोगे तो भैया इसमें कहीं ना कहीं अगर देखें तो बड़े investors, promoter F Is, F P Is और डी आईज तीनों ही कहीं ना कहीं पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं और एक गुड संकेत है शेयर के आगे के आने वाले टाइम के लिए। अगर इन्वेस्टर्स पॉजिटिव तो डेफिनेटली शेयर में हमारे को फिर से अप ट्रेंड देखने को मिल सकता है। तो वहीं अब आ चुके हैं इसके मोस्ट इंटरेस्टिंग चार्ट्स पे, जहां इसमें सब कुछ बयान होता है कि आपको क्या करना चाहिए कि क्या नहीं करना चाहिए।
As of now 200 days का ईएमएस तो ये एक बारी भी टच नहीं कर पाया और वहीं 20 डेज़ का ईएमए आज तोड़ चुका है और सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है अपने 50 एंड 100 डेज़ का, 50 रेड कलर में एंड 100 ब्लू कलर में। तो आज यहाँ पे बाउंस बैक लेता हुआ नजर आया और आपको पता है अगर सारे ईएमए ध्वस्त हो जाएं, मतलब इसके नीचे आ जाए, तो हम क्या बोलते हैं शेयर में भैया टोटल वीकनेस है और फर्दर गिरावट हमारे को देखने को मिल सकती है। पर आज इसी लेवल पे सपोर्ट लेते हुए नजर आया जो लगभग 197 के आसपास ही है और यही इसका एक क्रिटिकल लेवल्स है। अगर इसको बाउंस बैक लेना है तो अब यहीं से लेना है, मतलब फर्दर कोई गिरावट नहीं। एक तो ये लेवल है, एक दूसरा लेवल प्राइस एक्शन के हिसाब से भी है, वो भी आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। वहीं अगर वनडे के चार्ट में हम इसमें वॉल्यूम्स देखें तो भैया वॉल्यूम्स बिलो द एवरेज ही है, मींस इसमें इंटेंशनल सेलिंग जो आज हुई है वो मार्केट के कारण हुई है, ना तो इसमें हमारे को एवरेजेस की कमी देखने को मिल रही थी जिसकी वजह से ये ऑलमोस्ट एक रेंज बाउंडेड हमारे को देखने को मिल रहा था। और एक छोटा सा इसने पैटर्न बनाया था, उसमें भी ब्रेकआउट हुआ था, जो हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था कि भैया इसमें थोड़ा करेक्शन होते हुए हमारे को देखने को मिल रही है। उसके बाद इसने अपना बार तोड़ा और धीरे धीरे आज देखो इतना बड़ा इसमें गिरावट आया। तो अब प्राइस एक्शन के हिसाब से देखें तो भैया इसका एक जो सेकंड लास्ट होप है, एक तो 197 के आसपास है जहाँ इसकी इमेज आ रही है जो इसको सपोर्ट देंगे डेफिनेटली, और एक दूसरा लेवल है जो 194.20। ये दो लेवल्स इसमें बहुत ज़्यादा क्रिटिकल रहने वाले हैं। यही लेवल्स है जो इसको मतलब कि यहाँ से बाउंस बैक दिला सकते हैं। 194.20 क्यों बोल रहा हूँ, अगर आप देखोगे इस कैंडल को, जो ये रेड कैंडल इतनी बड़ी बनी हुई है यहाँ पे, तो आप देखोगे कितनी लॉन्ग विक्स से इसमें बनी। इतनी बड़ी लॉन्ग विक्स का मतलब का बनने का मतलब क्या है कि भैया यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बायर्स बैठे हुए हैं जो स्टॉक को ऊपर ड्रैग करते हैं। मतलब ऊपर भी देखोगे आप लॉन्ग विक्स से बनी हुई, मतलब यहाँ पे सेलर बैठा है जो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करता है। तो आप देखोगे यहाँ पे भी लॉन्ग विक्स, यहाँ पे भी लॉन्ग विक्स हमारे को बनी हुई थी जो शेयर को लगातार नीचे ड्रैग करते हुए जा रहे थे। फिर हमारे को ब्रेकआउट, फिर आज भैया प्रॉफिट बुकिंग। अब प्रॉफिट बुकिंग अगर इसमें ओवर हो चुकी है और ये बायर्स है जो यहाँ से एक्टिवेट हो जाएंगे जो लगभग 194.20 के आसपास है, मतलब यही इसका एक ऐसा स्पोर्ट निकल के आ सकता है जिसमें हमारे को यहाँ से बाउंस बैक बनने की मोस्ट पॉसिबिलिटीज़ हमारे को नज़र आ रही है। और वही अगर ये लेवल्स सेलर्स खा जाते हैं, मतलब कि इसको मतलब कि सेल सेल करके और चाहते हैं स्टॉक को ड्रैग हो जाए, तो भैया इसके बाद मुझे सपोर्ट अभी इस प्राइस एक्शन में नहीं दिख रहा है। मतलब ये दो क्रिटिकल बहुत ही लेवल्स रहने वाले हैं INDIABULLS HOUSING FINANCE के लिए। पर बॉलिंजर बैंड में देखें तो भैया बॉलिंजर बैंड चल पड़ा है निचले बैंड के साथ। आपने देखा होगा बॉलिंजर बैंड के अगर अपने ऊपर बैंड के साथ चले शेयर तो उसमें तेज़ी दिखती है, और जब निचले बैंड के साथ वो कंटिन्यू रहता है तो उसमें शेयर में करेक्शन हमारे को देखने को मिलती है। और बॉलिंजर बैंड के तो आज आर पार ही हो गया वो ऑलमोस्ट, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा नीचे आ चुका है। तो प्राइस एक्शन और इसके ई एम एस के ही दो सपोर्ट करंट लेवल्स पे दिख रहे हैं, 197 एंड 94। वहीं अगर पाइवेट में देखें तो पाइवेट में भी 197 का जो सपोर्ट है वो एज ए सपोर्ट नज़र आ रहा है इन द पाइवेट चार्ट। तो पाइवेट भी ये बोल रहा है भैया 197 का एक इसका स्ट्रॉन्ग जोन है, स्ट्रॉन्ग बायर्स यहाँ से हमारे को देखने को मिल सकते हैं और यहाँ से शेयर ट्रेवल कर सकता है। तो दो देखिए दो ही लेवल्स है इस शेयर में, मैं फिर से रिपीट करूँगा 197 एंड 194, ये दो क्रिटिकल लेवल रहने वाले हैं। मतलब अगर आपको लगता है कि इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में आपको एंट्री लेनी है और आपको बेहतरीन शेयर लगता है भैया इसमें सब पॉजिटिव है, प्रमोटर्स भी, एफ I S भी, डी आईज भी, तो ये कहीं ना कहीं एक एंट्री का लेवल भी है और ये एज ए स्टॉप लॉस भी है जो अपना प्रॉफिट और ज़्यादा ग्रो मतलब कि अपना प्रॉफिट गंवाना नहीं चाहते उनके लिए एज ए ये दो लेवल स्टॉप लॉस भी है और बायर्स के लिए यही एंट्री है और रिवर्सल्स के लिए भी यही एंट्री मुझे अभी साफ-साफ नज़र आ रही है, जो इसमें बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल लेवल्स है। वहीं अगर हम देखें इसमें वनडे के चार्ट में आरएसआई को, तो आरएसआई लगभग 42.67 के आसपास है, जो बिलो द 50 काफ़ी ज़्यादा चला गया है, जो दिखा रहा है share is losing is strength. और मैकडी तो भैया पहले ही क्रॉसओवर बहुत पहले बना चुका था लगातार, उसके बाद हमारे को गिरावट देखने को मिली है। तो दोस्तों याद रखना इस शेयर को कि ऐसा नहीं कि सेम डे में आपका 197 टूट गया, अब आप देखोगे कि ये टूट गया भैया अब तो इसमें सेलिंग सेल हो जाएगा, सेल हो जाएगा, सेल हो जाएगा, ऐसे नहीं। वन डे की क्लोजिंग हमारे को इसके नीचे चाहिए। 190 के 4 के पास आए तो ऐसा नहीं कि बेच देना है, मतलब वन डे की इसके नीचे की क्लोजिंग हो जाए तो अगले दिन आप अगर उससे भी ज़्यादा एक या दो रुपये नीचे ही बेचोगे अगर आपको अभी इसमें बाय करना है। तो ये वन डे के चार्ट में अगर हम देख रहे हैं तो वन डे के हिसाब से स्टॉप लॉस देख रहे हैं और वन डे के हिसाब से ही हमारे को इसमें क्लोजिंग चाहिए। ऐसे नहीं कि पाँच मिनट की कैंडल में ये सपोर्ट तोड़ दिया तो आप प्रेशर में आ गया, ऐसा कुछ नहीं। वन डे में क्योंकि थोड़ा बहुत मूवमेंट देखेगा, आज बहुत ज़्यादा डाउनफॉल देखने को मिला तो मोस्ट पॉसिबली हमारे को यहाँ से रिकवरीज भी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों वीडियो लगा हो informative, please support, subscribe the channel, like कीजिए यार, वीडियो को मोटिवेशन मिलता है। कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी रखिए, डेफिनेट रिप्लाई करूँ, मेरा जॉब बनता है। And thank you for watching the video.